Urpay के अपने अकाउंट की आईडी एक्सपायरी अपडेट कैसे करें इकामा रिन्यूअल होने के बाद में। जैसे फॉर एग्जांपल है, अगर आप अपने urpay अकाउंट की आईडी एक्सपायरी अपडेट नहीं करेंगे इकामा रिन्यूअल होने के बाद में तो आपका अकाउंट फ्रीज हो सकता है। अगर आपका अकाउंट फ्रीज हो जाएगा तो अपने अकाउंट से आप पैसे का लेन देन नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए अपने अकाउंट की आईडी एक्सपायरी अपडेट करना ज़रूरी है। इकामा रिन्यूअल होने के बाद में अपने अकाउंट की आईडी एक्सपायरी अपडेट कैसे करें, इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ आप इस चैनल को इसी तरह सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन के बेल आइकन पे इसी तरह क्लिक करके ऑल पे भी इसी तरह क्लिक कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप urpay एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आप साइन इन कर लेंगे, यानी आप लॉग इन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद अपने अकाउंट की आईडी एक्सपायरी अपडेट करने के लिए आप सिंपली अपने फिंगर से ऊपर की तरफ स्क्रॉल अप करेंगे। इसी तरह स्क्रॉल अप करने के बाद आपको यहाँ पर एक नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगी। ये नोटिफिकेशन तभी शो होती है जब आपका इकामा एक्सपायर होने में एक महीने बचते हैं, तो ये नोटिफिकेशन शो होने लगती है। आप देख सकते हैं your ID has expired, please update it to continue using your wallet. इसके बाद अपने अकाउंट की आईडी एक्सपायरी अपडेट करने के लिए आप सिंपली अपडेट पर क्लिक कर देंगे। अपडेट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद बर्थ डेट में आपके इकामे पर या फिर आपके पासपोर्ट पर जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी, सेम उसी डेट ऑफ बर्थ को आप बर्थ डेट में इंटर कर देंगे। अपनी बर्थ डेट इंटर करने के बाद नीचे कन्फर्म पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद फिर नीचे कन्फर्म पे क्लिक कर देंगे। कन्फर्म पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं thank you ID expiry update हो गई है urpay अकाउंट की। इसके बाद नीचे डन पे क्लिक कर देंगे। इसी तरह आप आसानी से अपने urpay अकाउंट की इकामा रिन्यूअल होने के बाद आईडी एक्सपायरी अपडेट कर सकते हैं।